First Byte की खबरें लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं। इस खबर के प्रायोजक है जैना ज्वेलर्स आबूलेन Meerut.
नमस्कार, मैं राहुल हुड्डा और आप देख रहे हैं first byte dot TV. Corona virus की शुरुआत से लेकर महामारी बनने तक की कहानी हम बताएंगे आपको। तो चलिए जानते हैं कि कोरोना कब, कैसे और कहां से आया। चीन की wuhan लैब में इबोला, निपाह, सार्स और दूसरे घातक वायरसों पर रिसर्च कर रहे वैज्ञानिक अपने माइक्रोस्कोप में एक अजीब सा वायरस नोटिस कर रहे थे। मेडिकल हिस्ट्री में ऐसा वायरस पहले कभी नहीं देखा गया था। इसके जेनेटिक सीक्वेंस को गौर से देखने पर पता चल रहा था कि यह चमगादड़ के करीबी हो सकते हैं। वैज्ञानिक हैरान थे क्योंकि इस वायरस में वो सोर्स वायरस के साथ समानता को देख पा रहे थे, जिसने 2002-2003 में चीन में महामारी ला दी थी और दुनिया भर में 700 से ज्यादा लोग मारे गए थे। उस वक्त भी यह बताया गया था कि सोर्स छूने और संक्रमित व्यक्ति के छींकने या खांसने से फैलता है, लेकिन तब चीन इस वायरस को छुपा ले गया था। दिसंबर के शुरुआती हफ्ते में wuhan की सी फूड मार्केट के इर्द-गिर्द रहने वाले कई लोग बुखार से पीड़ित होने शुरू हो गए। इनके टेस्ट के लिए सैंपल लैब में भेजे गए, जिसके बाद ये sample Wuhan institute of virology national biosafety lab के पास पहुंचे। यहां वैज्ञानिक के माइक्रोस्कोप जो उन्हें दिखा रहे थे वो आने वाले जानलेवा ग्लोबल खतरे का संकेत था। मगर चीनी अधिकारियों ने डॉक्टरों और वैज्ञानिकों को बदनामी और अफरा-तफरी के माहौल से बचाने के लिए खामोश करा दिया। नए साल के जश्न में दुनिया और चीन डूबे थे और ठीक उनकी नाक के नीचे ये वायरस लगातार फैलता जा रहा था। 7 से 14, 14 से 21, 21 से 42 होते ये तादाद हजार तक पहुंच गई। मगर चीन इस पर रोकथाम के बजाय इसे जानलेवा बीमारी को दुनिया से छुपाने में ही लगा रहा। अंग्रेजी नए साल के बाद आया चीनी नया साल। अफरा तफरी से बचने के लिए चीन ने इस जानलेवा वायरस की खबर को सामने तो नहीं आने दिया, मगर अंदर ही अंदर wuhan की institute of virology national biosafety lab में इसकी जांच चलने लगी। यूं भी इस लैब में पिछले कई सालों से चमगादड़ों से फैलने वाली बीमारियों पर रिसर्च चल रही थी। ये रिसर्च इसलिए थी क्योंकि न सिर्फ wuhan और आसपास के इलाकों में चमगादड़ों की तादाद ज़्यादा है, बल्कि यहाँ चमगादड़ों और दूसरे तमाम जानवरों का मांस खाने और सूप पीने का चलन भी जोरों पर था। और अब तक की जांच में ये तो साफ हो रहा था कि हो ना हो ये जानलेवा वायरस इन्हीं चमगादड़ों से ही फैला है। Chinese centre for disease control and prevention की स्टडी के डेटा भी इसी तरफ इशारा कर रहे थे। अचानक खबर आई कि कोरोना वायरस के बारे में सबसे पहले जानकारी देने वाले डॉक्टर ली की मौत हो गई। बताया गया कि डॉक्टर ली 12 जनवरी से अस्पताल में भर्ती थे और 30 जनवरी को पता चला कि वो कोरोना वायरस की चपेट में आ चुके हैं। चीन ने कहा कि उन्हें बचाने की कोशिश हुई लेकिन बचाया नहीं जा सका। wuhan सेंट्रल हॉस्पिटल ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि डॉक्टर ली की मौत 7 फरवरी की रात करीब दो बजकर अट्ठावन मिनट पर हुई।
और बताया गया कि उन्हें कफ और बुखार था। हालांकि सरकार विरोधी गुटों का यह मानना था कि चीन ने उन्हें इस महामारी का खुलासा करने की सजा दी है। यह खबर इसलिए भी हावी हुई क्योंकि शुरुआत में चीन के 20,000 कोरोना पीड़ितों को मार देने के लिए सुप्रीम पीपल्स कोर्ट में अर्जी देने वाली खबर भी आई थी, मगर ये दोनों ही खबरें कंफर्म नहीं हो सकी। लेकिन चीन में जो कंफर्म हुआ वो था दुनिया में अब तक का सबसे जानलेवा वायरस के सामने आने का सच, जो अब तक देखते ही देखते हजारों लोगों को अपनी चपेट में लेकर बेमौत मार चुका था। डॉक्टर ली वेनलियांग, जिन्होंने दुनिया को सबसे पहले कोरोना वायरस से आगाह किया था, खुद उनकी मौत हो गई। ये मौत कोरोना वायरस से ही हुई या फिर चीन की सरकार ने उन्हें ये राज दुनिया के सामने फाश करने की सजा दी, ये फिलहाल सवाल ही बना हुआ है। सवाल ये भी बना हुआ है कि कोरोना चमगादड़ से फैला या चीन की लैब से। खुद चीनी वैज्ञानिक इस बात का दावा कर रहे हैं कि यह जानलेवा वायरस किसी जानवर से नहीं बल्कि चीन की लापरवाही से फैला है। तो इस खबर में बस इतना ही। देखते रहिए First Byte.tv।